बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सदगुरु महाराज। श्री महामत कहे ए साथ जी, ए गढ़े की बीतक, कछुक पीछे रही है सो कहो हुक्म हक, सो कहो हुक्म हक। गढ़ा का वृत्तांत। गढ़े की मजल में आया याद राम नगर। प्राणधार सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना रामनगर के प्रसंग को कि किस तरह से औरंगजेब के द्वारा निर्देश पाने पर पुरदल खान अपने एक सेनापति शेख खिदर को भेजता है। शेख खिदर रामनगर आकर किस तरह से रामनगर के राजा से श्रीजी और सुंदर साथ को पकड़वा देने की बात कहते हैं। कैसे पहले भिखारी दास जी जाते हैं और चर्चा सुनकर आने के बाद शेख खिदर को श्री जी के स्वरूप की पहचान कराते हैं और फिर अब जिज्ञासा और श्रद्धा के वशीभूत होकर शेख खिदर स्वयं श्री जी की चर्चा सुनकर जागृत होते हैं। कैसे शेख खिदर के द्वारा ताना सुनने पर रामनगर का राजा भी श्री जी और सुंदर साथ को अपने दरबार में अथवा अपने पास बुलाकर भोजन की सेवा कराते हैं और दूर से ही दर्शन करते हैं ताकि कोई भुरकी भभूत या कोई जादुई भस्म न डाल दें। और किस तरह से वहाँ से फिर गढ़ा पहुँचते हैं। गढ़े में कैसे वहाँ का हाकिम राय नाम का व्यक्ति सुंदर साथ को लूटने का विचार करता है और किस तरह से गंगाराम वाजपेयी के द्वारा डांटे जाने पर, धिक्कारे जाने पर वह डर करके अपना विचार त्याग देता है और किस तरह से गढ़े को लानत लगी, वो सारा प्रसंग हमने सुना।
अब आगे महामती श्री लालदास जी कहते हैं, गढ़े की मजल में आया याद रामनगर। जागनी लीला में जो यात्रा चल पड़ी है, श्री जी पहुंचे तो है गढ़ा, पर रामनगर का कोई प्रसंग श्री ला, ला, लालदास जी को याद आया, इसीलिए। और दूसरी बात, क्योंकि वैसे तो बीतक में बहुत सारे प्रसंग ऐसे हैं जो छूटे हुए हैं, लेकिन कोई भी ऐसा प्रसंग छूटा नहीं है जो जागनी के लिए और किसी विशेष प्रसंग को समझने के लिए आवश्यक है। तो यहाँ पर भी एक ऐसा प्रसंग था जो किसी विशेष बात को जोड़ने के लिए कड़ी के रूप में काम कर सकता था, इसीलिए श्री लालदास जी ने पुनः गढ़ा का प्रसंग लिखने के बाद भी रामनगर के प्रसंग को जोड़ा। और वो प्रसंग क्या था कि किस तरह से देवकरण जी के माध्यम से छत्रसाल जी तक बात पहुंची है, क्योंकि अब आगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसंग आने वाला है। तो अब उस प्रसंग की भूमिका बांध रहे हैं, कहते हैं तिनकी मजल कहत हूँ सुनियो साथ खबर। सुंदर साथ जी, मैं वहाँ के प्रसंगों की लीला का वर्णन करने जा रहा हूँ, उसे आप ध्यानपूर्वक सुनिए। सूरत सिंह ईमान ल्याइया देख के दीदार। सूरत सिंह जिनका वर्णन पहले ही आ चुका है, उन्होंने श्री जी का दर्शन किया और दर्शन करके श्री जी के चरणों में ईमान लेकर के आए। उनके मन में किसी भी प्रकार का संशय नहीं है, निश्चित रूप से श्री जी ही अक्षरातीत हैं, ऐसा भाव उनके मन में है, पूर्ण पहचान है। श्री जी के मुखारविंद से चर्चा सुनकर के उन्होंने तारतम्य ज्ञान भी ग्रहण किया और उन्हें साक्षात क्या देखा, कहते हैं सुनिया तारतम इनने देखी हक सूरत। राज्य के सूरत को अथवा उनके स्वरूप को श्री जी में ही उन्होंने देखा। अब मन में क्या होता है कि ए बात में किनसो कहूं कौन ल्यावे प्रतीत इत, कि मुझे जो बात समझ में आ रही है मैं वो किससे कहूं। ये वास्तव में एक सच्ची और जागरूक ब्रह्म सृष्टि अथवा सुंदर साथ के लक्षण हैं। सबसे पहले राज्य के द्वारा इस जागनी के ब्रह्मांड में तारतम्य ज्ञान किसको प्राप्त हुआ? श्री देवचंद्र जी को। श्री देवचंद्र जी के मन में भी क्या हो रहा है तारतम्य ज्ञान प्राप्त करने के बाद? वैसे तो राज्य ने कह रखा है कि कहा मैं भेजो तमाम, तुम्हें चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, जिनकी जागनी करनी होगी मैं ही कारज कारण बना करके भेजूंगा, पर सारा काम राज्य से ही थोड़ी करवाएंगे। हम क्या कहते हैं एक तरफ कि राज्य के हुक्म से जागनी होगी, राज्य का हुक्म होगा तो सेवा हो जाएगी, पर वास्तविकता ये है कि ताथे हुक्म के सिर दोष दे बैठ ना सके मोमिन। तो राज्य के हुक्म को दोष देना अथवा ये कहना कि राज्य के हुक्म से या राज्य का हुक्म होने से ही जागनी होगी, ये पूर्ण सत्य नहीं है। वास्तविकता ये है कि राज्य हमारे तन को माध्यम बना करके जागनी का कार्य तो कराते हैं, पर हम जिस प्रकार खाना खाने से पहले ये नहीं सोचते कि राज्य हुक्म करेंगे तो खाएंगे, कहीं घूमने के लिए जाना हो तब भी ये नहीं सोचते कि राज्य का हुक्म होगा तो जाएंगे, किसी चाहने वाले से मिलना हो हम ये नहीं कहेंगे कि राज्य का हुक्म होगा तो मिलने आएंगे। यदि हमें पिक्चर देखने के लिए जाना है, बाजार में शॉपिंग करने के लिए जाना है, तब हम नहीं कहते कि राज्य का हुक्म होगा तो हम जाएंगे। लेकिन जहां बात सेवा और समर्पण की आती है, केवल ऐसे स्थानों पर ही हम हुक्म के ऊपर सौंप देते हैं, तो ये समर्पण थोड़ी, ये तो बहानेबाजी है। हमने यहाँ हुक्म को एक ढाल बनाया है, जो नहीं हो पा रहा है उसको टाल दिया हुक्म पर कि राज्य का हुक्म नहीं था इसलिए नहीं हुआ, और बाकी जो हमारे जीव को, जीव को भी नहीं, जो हमारे मन को पसंद है, ऐसी ऐसी चीज़ों में हम अपने तरफ से हर कार्य करते हैं और पूरा दिल लगा करके करते हैं। तो जागनी के संदर्भ में भी कोई भी जागरूक ब्रह्मात्मा राज्य के हुक्म पर दोष नहीं देती या हुक्म के ऊपर ठीकरा नहीं फोड़ती कि राज्य का हुक्म नहीं था। अपने तरफ से पहला प्रयास करना ये जागरूक सुंदर साथ के लक्षण है, कर्तव्य है। श्री देवचंद्र जी ने भी गांगजी भाई को पहला प्रयास थोड़ी किया था, गांगजी भाई से पहले भी अनेक प्रयास थे। हाँ, तारतम लेने वाले पहले गांगजी भाई हैं, पहले दिन इस्लाम में गांगजी भाई ये धरे कदम। पर इससे पहले एक प्रसंग आता है दूसरी बीतकों में कि कोई नाई थे। देवचंद्र जी ने सोचा कि ये ज्ञान मैं किसको सुनाऊं, कौन मानेगा, कौन स्वीकार करेगा। उन्होंने एक नाई को पकड़ा, पूछा कि तू दिन भर में कितना कमाता है, जितना कमाता है उतना मैं दे दूंगा, पर तू रुक करके मेरी बात सुन। अब कोई व्यक्ति जिसको तारतम्य वाणी का पता नहीं है, आप ऐसे व्यक्ति को पकड़ के बोलेंगे बैठा करके कि थोड़ी देर मेरी बात सुन, हम परमधाम से आए हैं, परमधाम में इश्क रब्द हुआ था। पहले सोचेगा ये परमधाम क्या है, इश्क रब्द क्या है, और परमधाम से आए थे का क्या मतलब है, मैं तो sarsawa से आया हूँ। क्योंकि उसको कुछ भी पता नहीं है। और जिस विषय में बिल्कुल भी ज्ञान नहीं होता, न बिल्कुल भी रुचि होती है, ऐसा विषय किसी को भी नीरस लग सकता है। अब नाई जिसको अध्यात्म में रुचि ही नहीं, उसको तो क्या है कि दो चार बाल काटने, दो चार लोगों के दाढ़ी बनाने, तो आजीविका उसका हो रहा है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि भले ही आजीविका उसकी आ रही हो, पर कुछ-कुछ काम ऐसे होते हैं जिसमें व्यक्ति का मन नहीं लगता है, तो पैसे भले ही मिल रहे हो, नहीं करेंगे। आपको यदि कह दिया जाए कि दिन में, जैसे मान लीजिए कि कोई मजदूर है, ठीक है, मनरेगा जो योजना है, प्रतिदिन यदि कोई काम न भी हो तब भी सौ रुपये देने की योजना थी। आज का तो मुझे पता नहीं, पर जिस समय ये स्कीम निकली थी उस समय ये था कि सरकार की तरफ से प्रत्येक दिन मनरेगा के तहत सौ रुपये दिए जाते थे। लेकिन आप किसी मजदूर को ये कहें कि तू दिन भर बैठ करके दिन में चार घंटे मेरी चर्चा सुन और दो घंटे आंख बंद करके एक जगह पर बैठा रहे, राजश्यामा जी राजश्यामा जी करता रहे, मैं तुझे दिन का सौ रुपये दूंगा। वो हो सकता है एक दिन प्रयास करे, एक घंटा कोशिश करे बैठने की, सुनने की, लेकिन दूसरे घंटे में बोलेगा भाई मैं मजदूरी करूंगा, दो सौ रुपये कमाऊंगा, मेरे तरफ से सौ रुपये तुझे दूंगा, पर मैं ये काम नहीं कर सकता। क्योंकि बात रुचि रुचि की है। उन्होंने नहीं सुना, लेकिन देवचंद्र जी ने अपना प्रयास जारी रखा और राज्य ने कार्य कारण बना करके गांगजी भाई जी से मिलवा दिया, वहां से जागनी हुई। इंद्रावती जी भी अब जागृत हो चुकी हैं। हबसे के जेल में राज्य पूर्ण रूप से हृदय में वैसे तो पूर्ण रूप से विराजमान थे, ऐसा नहीं कि आधे अंदर बैठे थे आधे बाहर बैठे थे, पर इससे पहले पूर्ण पहचान नहीं थी। हबसे में पूर्ण पहचान है, अपने हृदय धाम में युगल स्वरूप का साक्षात्कार कर चुकी हैं और उसके बाद उनको उसी में डूबने का मन करता है। उनको कभी मन में ये नहीं आती उनके मन में कि मुझे चर्चा सुनानी है, लेकिन राज्य अंदर से ऐसी प्रेरणा देते हैं कि जो तारतम के समय में हमने वचन दिया है, ए सुख देव ब्रह्म सृष्टि को, या परम धाम में खेल में आने से पहले जो वादा किया था कि यदि मैं भूल जाऊं तो तू जगा देना, और तू भूल जाए और मैं जागृत रहूंगी तो मैं तुझे जगा दूंगी, तो वो वादे हमें अंदर से कुलबुलाहट पैदा करते हैं, अंदर से एक छटपटाहट पैदा करते हैं। और कोई भी जागृत ब्रह्मात्मा केवल अपने स्वार्थ के विषय में, भले ही वो आत्मा का स्वार्थ हो, पर केवल स्वयं आनंद में डूबने के विषय में नहीं सोच सकते। इसीलिए इंद्रावती जी के भी माध्यम से राज्य ने जागनी कार्य करवाई। अब वहां राज्य तो जागनी कार्य करवा ही रहे, पर मिहिर राज जी कितना प्रयास कर रहे हैं? बहुत सारे ऐसे असफल प्रयास होते हैं, चाहे खड़कारी राजा के पास भेजने का प्रयास हो, चाहे अटक के पार जसवंत सिंह जी को जगाने का प्रयास हो, चाहे हरिद्वार से लालदास जी को दिल्ली भेजने का प्रयास हो, ऐसे अनेकों प्रयास मिहिर राज जी कर रहे हैं। तो ये जागृत ब्रह्मात्मा के लक्षण हैं। अब सूरत सिंह जी के मन में भी ये विचार आता है कि ये बात मैं किनसो कहूं, कौन ल्यावे प्रतीत इत, कि मेरी इन बातों पर प्रतीति अर्थात विश्वास कौन लाएगा, ये बात मैं किससे कहूं। और इस चौपाई से श्री लालदास जी हम सब सुंदर साथ को ये प्रबोधित करना चाहते हैं विशेष रूप से। यदि ऐसा नहीं होता तो प्रसंग गढ़ा पहुंच चुका था, वापस रामनगर का प्रसंग बताने की आवश्यकता नहीं थी। पर हमें प्रबोधित करने के लिए दोबारा घटनाक्रम में पीछे जाकर के उन्होंने वर्णन किया कि सूरत सिंह जी के मन में ऐसा ऐसा हो रहा था कि ये बात मैं किससे कहूं। इंद्रावती जी कहती हैं हम सब सुंदर साथ को प्रबोधित करते हुए कि आप कहियो अपने साथ को, जो तुझे खुले वचन, सुध तो नहीं कछु साथ को, पर तो भी अपने सजन। आपको वाणी से संबंधित, आत्म जागृति से संबंधित कोई भी बात ऐसी समझ में आती है, धामधनी आपके माध्यम से कोई बात खुलवाते हैं, तो वो बात आपको किसे बताना है? ब्रह्म सृष्टियों को। तो यही बात यहाँ पर अपने ऊपर लागू करते हुए सूरत सिंह जी के मन में विचार आता है कि ये बात मैं किससे कहूं, कौन ल्यावे प्रतीत। अब दूसरा प्रश्न है ना, पहला प्रश्न कि किससे कहा जाए, दूसरा प्रश्न है कि विश्वास कौन करेगा।
आप किसी के सामने भी जाकर के, भले ही धर्म ग्रंथों में प्रमाण है आप हर चीज के, पर सीधे केवल इतना कहने लग जाओगे कि हम परमधाम से आए हैं, इश्क रब्द करके हमें परमधाम जाना है, तो कोई भी विश्वास नहीं करेगा। तो इसी चिंता में वो चिंतित हैं, चिंतन कर रहे हैं और जा करके उन्होंने क्या किया, कहते हैं गया दीवान देवकरण पे एक सुनी में बात। वे दीवान देवकरण जी के पास गए और बोले कि मैंने एक बात सुनी है, मुझे एक बात पता चली है जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जो मैं आपसे साझा करना चाहता हूँ। तुम्हारे आगे कहता हूँ, मैं देखी हक जात। मैंने क्या देखा है? हक जात। हक जात में क्या क्या आते हैं? एक हक मतलब सत्य, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा, साक्षात अक्षरातीत, और हक जात मतलब उनकी आत्मा स्वरूप ब्रह्मात्माओं को, ब्रह्म सृष्टियों को मैंने देखा है। तो मैंने ब्रह्म और ब्रह्मात्माओं का दोनों का साक्षात्कार किया है। और यदि आप भी उनका दर्शन करना चाहते हैं तो कहते हैं चलो मेरे साथ तुम, मैं कराऊं दीदार। कि आप मेरे साथ चलिए और मैं उनका दर्शन कराऊंगा। केतकी पर रहत हैं देखो धनी निर्धार। वे अभी केतकी नदी के किनारे रह रहे हैं, उनके माध्यम से जागनी की लीला हो रही है। वहां चलने पर जब आप देखेंगे तो पता चलेगा कि वे तो निश्चित रूप से देखो धनी निर्धार, वे निश्चित रूप से धाम के धनी हैं। देखिए जहां जहां से जागनी यात्रा शुरू हुई है, सूरत से लेकर के समझ लीजिए विशेष रूप से, वैसे तो जूनागढ़ से होते हुए दीपबंदर इत्यादि में भी बहुत सारी जागनी हुई, हम दीपबंदर से ही ले सकते हैं। हर दिन के प्रसंग में आज तक मेरा विचार है कि एक भी दिन ऐसा नहीं गया होगा जिस दिन की चर्चा के प्रसंग में कोई न कोई ऐसी चौपाई न आई हो जिसमें श्री जी को अक्षरातीत अथवा धामधनी अथवा राज्य के शब्द से संबंधित न किया हो। कल की चर्चा में भी कहा था कि पहचान या परवरदिगार, आज की चर्चा में भी, आज की चौपाई में भी कह रहे हैं देखो धनी निर्धार। आप उनको देखोगे तो किनका दर्शन होगा, किनका प्रत्यक्षीकरण होगा? साक्षात धाम धनी का। और इस तरह से सूरत सिंह जी देवकरण जी को लेकर केतकी नदी के किनारे पर आए। उन्होंने श्री जी का दर्शन किया। अब देवकरण जी के मन में भी श्री जी का दर्शन करने के बाद किसी भी प्रकार का संशय ही नहीं रहा। और कहते हैं सिर पर चढ़ाया हुक्म, सक कछु न ल्याइया, सिर पर चढ़ाया हुक्म। श्री जी के स्वरूप पर किसी भी प्रकार का संशय न लाते हुए श्री जी के हुक्म को उन्होंने सिरोधार्य किया। सिर पर धारण करने का मतलब सिरोधार्य किया अथवा स्वीकार किया। अब हुक्म क्या हुआ वो तो आगे बताएंगे। कहते हैं थोड़ी चर्चा सुन के दिल की भागी सक। श्री जी की थोड़ी चर्चा सुन करके ही उनके दिल के सारे संशय समाप्त हो गए। और हमें, हमें थोड़ी तो नहीं कहना चाहिए, हमें तो चर्चाओं की झड़ी मिल रही है। देखिए, हम में से बहुत सारे सुंदर साथ ऐसे हैं जो तब से ज्ञानपीठ से जुड़े हैं जब इसकी स्थापना हुई थी, अर्थात प्रारंभ से ही 2005 से समझ लीजिए। बहुत सारे सुंदर साथ ऐसे हैं जो उनसे भी पहले, ज्ञानपीठ की स्थापना से पहले भी कहीं ना कहीं से जुड़ करके वाणी की चर्चा सुनने का सौभाग्य प्राप्त कर रहे थे। मान लेते हैं कि 17 वर्ष से भी यदि हम जुड़े हैं और इन 17 वर्षों में हमें प्राप्त हुई चर्चा का हिसाब किताब लगाया जाए तो कम से कम का मैं हिसाब लगा रहा हूं, प्रत्येक वर्ष एक महीने की बीतक होती रही है, तो 17 महीने की बीतक, ठीक है, आप हिसाब लगा लीजिए, सत्रह तिया इक्यावन है ना, 510 बीतक चर्चाएं अलग अलग दिन। इसी तरह से वार्षिक उत्सव होते रहे हैं। वार्षिक उत्सव में लगभग लगभग प्रारंभ में 5 दिन का वार्षिक उत्सव होता था। उस हिसाब से यदि 10 वर्ष तक लगाया जाए तो 50 दिन के वो, और उसके बाद एक साल हुआ 14 दिनों का, उसके बाद 7-7 दिन के वार्षिक उत्सव हो रहे हैं। तो कुल मिलाकर के लगभग 100 दिन की वार्षिक उत्सव का कार्यक्रम होता है। इसके अतिरिक्त गुरु पूर्णिमा में भी हम वाणी की चर्चा सुनते हैं, जन्माष्टमी में वाणी की चर्चा सुनते हैं, होली के कार्यक्रम होते हैं। प्रत्येक वर्ष होली के कार्यक्रम लगभग लगभग 3 दिन के होते हैं, कभी-कभी हुआ है जो एक दिन का हुआ है। और कई बार शिविर लगी है 10-10 दिन की, कई बार चितवनी शिविर लगी है। और दूसरी बात, जब से यूट्यूब चैनल की स्थापना हुई है 2013 से लेकर के, तो तब से तो लगभग प्रतिदिन कोई ना कोई चर्चा डलती रहती है। उस हिसाब से लगाया जाए तो अब तक हम कम से कम, यदि सुना होगा तो, नहीं सुना होगा तो फिर तो बात ही छोड़ दीजिए, प्रतिदिन ज्ञानपीठ से की जाने वाली चर्चाओं को यदि हमने सुना होगा तो लगभग लगभग 1500 से 2000 चर्चाएं हम इतने वर्षों में सुने होंगे। वो मैं कम से कम की बात बता रहा हूं। इसके अलावा बहुत सारी चर्चाएं तो चैनल में नहीं भी डल पाती है, फिर भी हम होते हैं। लेकिन जहां बात ईमान की होती है वहां केवल क्वांटिटी मायने नहीं रखता है कि कितनी चर्चा सुनी।
जहां बात अंकुर की होती है और वहां भी क्वांटिटी मायने नहीं रखता कि कितने वर्षों से जुड़े हुए हैं। कई बार सुंदर साथ के मन में यह भी आता, आता है कि हम तो इतने वर्ष पुराने हैं। ये तो शर्म की बात है वैसे कि इतने वर्ष पुराने हैं फिर भी जाग नहीं पाए। हम सब के लिए, मैं किसी एक व्यक्ति को लेकर के, किसी एक वर्ग को लेकर के बात नहीं कर रहा हूँ, ये हम सब के लिए, चाहे हम करने वाले हों चाहे सुनने वाले हों, कहीं ना कहीं शर्म की बात है कि इतने वर्षों में भी हमारी जागृति नहीं हो पाई है। क्या पता इन शब्दों से चोट लग करके हम सही रास्ते पर चल पाए, जो कहीं ना कहीं कमी हो रही है उसको छोड़ पाए। वाणी कहती है, कदी सौ वर्ष रहो साथ में, धनी अनुभव सौ बेर, मूल अंकुर दया बिना लेकर में डारे अंधेर। यदि निस्बत न हो तब तो सौ वर्ष तक सुनने का भी कोई फर्क नहीं है, पर हमने दावा तो किया है निस्बत का। और रही बात सौ वर्षों की, भले ही सौ वर्ष न हुए, पर यहाँ सूरज सिंह जी को देख लीजिए, देवकरण जी को देख लीजिए, कहते हैं कि थोड़ी सी चर्चा सुनी और दिल की भागी सक, थोड़ी चर्चा सुन के दिल की भागी सक, मैं महाराज सो कहूं ओ ईमान ले आवे बेशक। चर्चा थोड़ी सी सुनी लेकिन उनके हृदय के सारे संशय समाप्त हो गए। अब सवाल ये होता है कि संशय समाप्त होना क्यों आवश्यक है? इसीलिए क्योंकि जब तक संशय है तब तक जागृति नहीं हो सकती। क्योंकि देखिए, संशय और ईमान ये दोनों विरोधी ध्रुव हैं। जैसे दिन की दृष्टि में रात नहीं हो सकते, इसी तरह से जिसको ईमान होगा उसको शक नहीं हो सकता, जिसको शक होगा उसको ईमान नहीं हो सकता। ईमान और शक दोनों विपरीत हैं। संशय जो है वह विश्वास का दुश्मन है, और विश्वास चूंकि आत्मजागृति के लिए आवश्यक है, इसीलिए शास्त्र कहते हैं संशय आत्मा विनश्यति। संशय करने से आत्मा का ह्रास होता है, अर्थात नुकसान होता है। इसीलिए सबसे पहली बात तो हमारे हृदय से संशय निकाल देना चाहिए। किसके प्रति? सदगुरु और राज्य के प्रति, वाणी के प्रति। क्योंकि देखिए, कई बार हमारे मन में बहुत सारे प्रश्न आते हैं कि ऐसा होगा तो क्या होगा, वैसा होगा तो क्या होगा, यदि हम ब्रह्म सृष्टि नहीं निकले तो क्या होगा, क्या पता हम हैं कि नहीं, क्या पता हम जीव सृष्टि हैं। पर सबसे मुख्य बात यह है कि आप ब्रह्म सृष्टि हैं नहीं है ये मायने नहीं रखता है। आप स्वयं को ब्रह्मात्मा मान करके दृढ़ विश्वास के साथ में राज्य की सेवा करते हैं, राज्य के प्रति ईमान लेकर के आते हैं, उनके प्रति प्रेम करते हैं, तो उसका आपके लिए नुकसान है कि फायदा है, ये मायने रखता है। भले ही आप जीव सृष्टि ही क्यों ना हो, पहली बात तो यह है कि मुझे भी ऐसा नहीं कहना चाहिए, पर चूंकि सुंदर साथ के मन में संशय होता है इसलिए मैं समझा रहा हूँ। भले ही आप जीव सृष्टि ही क्यों ना हो, लेकिन यदि आप प्रेममय चितवनी के मार्ग पर चलते हैं, सेवा के मार्ग पर चलते हैं, समर्पण के मार्ग पर चलते हैं, इससे नुकसान तो नहीं होगा ना, इससे तो लाभ ही है। इसीलिए हमें दृढ़ विश्वास के मार्ग पर चलना चाहिए। जब तक हमारे अंदर दृढ़ विश्वास नहीं होगा, हमें वाणी का फल मिल ही नहीं सकता। भले ही हम पूरी वाणी की चौपाइयां याद कर लें, एक एक चौपाई पर घंटों तक व्याख्यान देने की क्षमता क्यों न विकसित कर लें, लेकिन हमें स्वयं यदि वाणी पर विश्वास नहीं होगा तो वाणी कहती है विश्वास करीने दौड़ सी जेह, तारतम नो फल लेसी तेह। जिसके हृदय में विश्वास होगा वही वाणी का फल ले सकता है। अब उन्हीं फल लेने वाले सुंदर साथ में से एक हैं देवकरण जी। अब उनके मन में ये है कि स-, उनका संशय तो समाप्त हो चुका है, सोचते हैं कि महाराजा जी से जाकर के अथवा महाराजा छत्रसाल जी से जाकर के मैं ये बात कहूँगा जिससे कि वे भी ईमान लेकर के आए, क्योंकि उन्हें पता है कि छत्रसाल जी प्राणनाथ जी की प्रतीक्षा कर रहे हैं। भले उनको पता नहीं कि प्राणनाथ कौन है, पर प्रतीक्षा कर रहे हैं उस परब्रह्म की जो विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के रूप में जाहिर होने वाला है। इसलिए उनके मन में ये इच्छा है कि महाराजा जी से ये बात कहें। अब इसी रामनगर के प्रसंग में श्री लालदास जी सेवा करने वाले कुछ सुंदर साथ का वर्णन कर रहे हैं। सबसे पहले तो एक सेवा है जिसको कहा गया है मोदी खाने की सेवा। मोदी खाना किसे कहते हैं? जैसे अनाज इत्यादि का भंडारण किया जाता है, उसका एक विभाग होता है, तो उसको मोदी खाना कहा जाता है। तो भंडार गृह की जो सेवा थी वो पतिराम नाम के सुंदर साथ को दी गई। केशवदास जी और जयंती भाई ये दो सुंदर साथ हैं जो पतिराम जी की से, उसमें सहायता करते हैं। जयंती भाई जी पानी पिलाने की सेवा भी करते हैं, जो बाद में आकर के छबीलदास जी के पास पहुंच जाती है। बाजार से सामान इत्यादि खरीद कर लाने की जो सेवा है वो गोकुलदास जी को दी जाती है। भोजन प्रबंध से लेकर के अन्य बहुत सारे व्यवस्थाओं में गरीबदास जी होते हैं। रसोई में भोजन बनाने की जो व्यवस्था है, प्रबंधन करना अलग है और बनाना अलग है, तो बनाने की सेवा में खेमदास जी, गंगाराम जी, संतदास जी और गोवर्धन जी हैं। और बाद में सूरज सूरजमल जी ने भी ये सेवा की थी, क्योंकि बनाने की सेवा थोड़ी शारीरिक परिश्रम वाली है।
और इन सभी सेवाओं के विभाग अध्यक्ष के रूप में वृंदावन नाम के एक सुंदर साथ हैं। ये नाम आप याद रख लीजिएगा और ये सेवा कैसे चल रही है वो आप याद रखना, आगे अष्टप्रहर की सेवा में ये काम आने वाले हैं एक विशेष बात को समझने में, जो उसी प्रसंग में हम बताएंगे। इसी तरह से क्योंकि आजकल की तरह गैस तो नहीं होते थे, बिजली नहीं होती थी, तो इसलिए जंगल से लकड़ियां लानी पड़ती थी। तो लकड़ियां लाने की सेवा में बराड़ी नाम का एक स्थान है, उस स्थान के सुंदर साथ ये सेवा करते हैं। फिर खाली समय में गाने की जो सेवा है उसमें निर्मल दास जी हैं, मुकुंद दास जी हैं, बाईजी राज जी भी गाने की सेवा करते हैं, गोदावरी जी उनके साथ में हैं। इसी तरह से आरती के समय में लाल दास जी, मुकुंद दास जी विशेष रूप से सेवा में रहते हैं। उत्तम दास जी पखावज बजाने की सेवा करते हैं, संगीतमय रूप से श्री जी की आरती की जाती है। बनमाली दास जी भी आरती के समय में रहते हैं। खिमाई दास जी उस समय ताली बजाने की सेवा करते हैं, कन्नड़ जी गायन की सेवा करते हैं और छबील दास जी शंख बजाने की सेवा करते हैं। संध्या के समय में आरती होती है। इस तरह से अब ये रामनगर की बीतक है। वहाँ एक सुंदर साथ हैं कौशल्या नाम की, उन्होंने अपने घर में श्री जी को बुलाया, उनकी श्री जी की पधरावनी की और ग्यारह उत्सव हुए। कौशल्या जी ने ग्यारह अलग अलग दिनों में अपने घर में श्री जी सहित सुंदर साथ को बुला करके भोजन रसोई की सेवा दी। दो दिन की सेवा जो है वो उदय तिवारी नाम के सुंदर साथ के घर में हुआ। ये मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, सुंदर साथ को लग रहा होगा कि मैंने कई जगह पर तो नाम स्किप कर दिया था, नाम नहीं पढ़ा था, पर यहाँ मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि जागनी के लिए अभी तो हमने थोड़ी देर पहले जागनी की बात की, ब्रह्मवाणी के प्रचार प्रसार की बात की। जागनी के लिए हर प्रकार की सेवा का अपना महत्व होता है। कोई दो दिन की सेवा दे रहा है तो उनका नाम भी श्री लालदास जी ने लिखा है, किसी ने एक दिन की सेवा दी वो भी लिखा है, ग्यारह दिन की किसी ने सेवा दी वो भी लिखा है। ऐसा क्यों? देखिए, एक कहावत तो लगभग लगभग हिंदी भाषा जानने वाला हर व्यक्ति जानता है कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। ठीक है, जागनी तो केवल घड़ा भर पानी नहीं है, ये तो समझ लीजिए कि एक नदी या फिर नदी से भी बड़ा महासागर का रूप है। आठ अरब की जनसंख्या है। मैं चाहता हूं कि एक बात में जो रखना चाहता हूं सुंदर साथ के बीच में, आज जितने हैं बहुत ही अच्छी बात है, इंटरनेट के माध्यम से तो सुंदर साथ तक पहुंच ही जाएगी बात।
एक संस्था है वर्तमान समाज में, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, वैसे ले भी लूँ तो कोई नुकसान नहीं है। आचार्य प्रशांत जी के नाम से एक आचार्य जी हैं जो वेदांत के ऊपर चर्चा करते हैं। किसी संप्रदाय विशेष के नहीं है, क्योंकि वेदांत है, उपनिषद है, ये कोई सांप्रदायिक ज्ञान नहीं है। सैद्धांतिक बातें हैं कि हमें क्या करना चाहिए, मनुष्य को कैसा होना चाहिए, किस तरह से विकारों से हम दूर हो सकते हैं, ऐसी बातें वो सिखाते हैं। जिस साल ज्ञानपीठ की स्थापना हुई उसी साल उस संस्था की भी स्थापना हुई। संस्था नहीं थी, उन्होंने पहली जो चर्चा की, एक व्यक्ति हैं, संस्था नहीं थी, एक व्यक्ति के रूप में उन्होंने चर्चा करना शुरू किया और खुद ही रिकॉर्ड करते थे, कोई था भी नहीं उनके साथ सेवा के लिए। हमारे पास तो 2005 से ही शुरू में ही काफ़ी सुंदर साथ जुड़े, लोकल सुंदर साथ भी हैं और दूर दराज के सुंदर साथ भी जुड़े हैं, ट्रस्ट में भी हैं, पर उनमें कुछ नहीं था। लगातार वे 2011 तक अकेले ही ऐसे अलग-अलग जगहों पे चर्चा करते रहे, गीता के विषय में बोलते रहे। 2011 में उन्होंने एक यूट्यूब चैनल बनाई और 2013 में एक चैनल, ऐसे दो यूट्यूब चैनल हैं उनके। और उसके बाद भी वो खुद ही अपने चैनल पे वीडियो वगैरह अपलोड करते रहे, या फिर कोई एक दो व्यक्ति होंगे जो सहायता कर देते होंगे। 2018 तक उनके यूट्यूब चैनल में 4000 वीडियो थे। 4000 वीडियो कम नहीं होते। और सब्सक्राइबर कितने थे पता है? 3000। वीडियो ज़्यादा, सब्सक्राइबर कम। और हमारे 2018 में जहाँ तक मैं समझता हूँ कम से कम 15,000 के आसपास सब्सक्राइबर हमारे यूट्यूब चैनल में रहे होंगे और सुंदर साथ भी काफ़ी हैं। पर 2018 से उनके साथ जुड़े हुए कुछ लोगों ने आचार्य जी को निर्देश दिया कि आचार्य जी आप इस काम को थोड़ा प्रोफेशनल तरीके से करिए। आप काम तो अच्छा कर रहे हैं, आपके संदेश भी बहुत अच्छे हैं, वाणी से अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता है, ठीक है, तो आपका संदेश भी बहुत अच्छा है, लेकिन आपका केवल चर्चा करना काफ़ी नहीं है। आप जो अच्छी बात बोलते हैं उसका लोगों तक पहुंचना और ज़्यादा आवश्यक है। इसीलिए कुछ लोगों ने अब समय देना शुरू किया। सेवा में समय बहुत महत्व रखता है। उन्होंने समय देना शुरू किया, थोड़ा-थोड़ा करके आर्थिक योगदान देना शुरू किया और फिर उन्होंने एक टीम बनाई और उस टीम ने मीडिया के ऊपर काम करना शुरू कर दिया कि किस तरह से यूट्यूब के, फेसबुक के माध्यम से आचार्य जी के संदेश को जन-जन तक पहुंचाया जाए। 2018 में जिनके सब्सक्राइबर 3000 थे, आज 1 करोड़ से ऊपर है। और हमारे अठा पंद्रह पंद्रह हजार के आसपास उस समय होंगे, अभी तीस हजार है। जबकि यदि हमारे पास उस समय संसाधन अधिक थे ना, जहाँ ज्ञान की बात करें हमारे पास चर्चाओं की कमी नहीं है, पंद्रह सौ से दो हजार के आसपास वीडियोज हमारे अभी भी डले हुए हैं, पर कमी कहाँ पर है? उनकी संस्था के जो जुड़े हुए लोग थे उन्होंने सामूहिक रूप से, संगठन के रूप से आचार्य जी के संदेश को जन जन तक पहुंचाने में योगदान दिया। आज मैं आपको एक बात बताता हूं केवल सिखापन देने के लिए। उनकी संस्था में अभी केवल सलाहकार, योजना बनाने वाले और बताने वाले सलाहकारों की संख्या सत्तर से ज्यादा है। ठीक है, एक दिन मीडिया का जो उनका खर्चा होता है ना, जैसे मान लीजिए मीडिया का खर्चा का मतलब कोई व्यक्ति वीडियोग्राफी कर रहा है, कोई व्यक्ति यूट्यूब पर चर्चा अपलोड की जा रही है, उनको लोगों तक पहुंचाने में भी खर्चा लगता है। तो एक दिन का उनका खर्चा होता है तीन लाख रुपए एक दिन का। हम पूरे साल में भी मीडिया में तीन लाख खर्चा नहीं करते, कहाँ करते हैं? ठीक है, तो इसीलिए मैं ये प्रसंग इसीलिए बता रहा हूं कि एक दिन की, दो दिन की, ग्यारह दिन की सारी सेवाएं मायने रखती है। हम भी जितने सुंदर साथ हैं, कोई सुंदर साथ यदि एक रुपए की भी सेवा दे सकता है उसका भी अपना महत्व है। कोई दो रुपए की सेवा दे सकता है, कोई ग्यारह रुपए की सेवा दे सकता है, उसका भी अपना महत्व है। ठीक है, जैसे एक उदाहरण के लिए कि हम जिस एक रुपए की बात करते हैं, सौ में यदि एक रुपया कम हो तो वो सैकड़ा नहीं कहलाता है। सेंचुरी की हम बात करते हैं ना, शतक लगाया जाता है। यदि कोई व्यक्ति 99 में भी आउट होता है तो उसको सेंचुरी नहीं बोलते कि अरे पास तक तो पहुंचा ही था। एक रन का भी इतना महत्व है। इसी तरह से एक रुपया का भी महत्व होता है, बशर्ते सांगठनिक रूप से हो। जैसे मान लीजिए यहाँ आज यदि सौ लोगों की संख्या है, प्रतिदिन हम एक रुपए का योगदान दें तो सौ रुपए इकट्ठे हो गए। महीने में कितने इकट्ठे हो जाएंगे? तीन हजार, केवल सौ लोगों से। हमारी सुंदर साथ की संख्या तो हम चालीस लाख की बताते हैं। एक दिन में एक रुपए की सेवा भी इकट्ठी की जाए तो कितनी सेवा होगी? चालीस लाख। ठीक है, ऐसी बहुत सारी संस्थाएं हैं जो इसी तर्ज पर काम करती हैं कि किसी के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव नहीं देना है, पर एक रुपया देना किसके लिए बड़ी बात है, कोई भी दे सकता है। ठीक है, तो इस हर प्रकार की सेवा का अपना महत्व है। इसीलिए श्री लालदास जी ने गढ़ा पहुंचने के बाद भी पीछे रामनगर में जाकर के इन प्रसंगों का वर्णन किया, सेवादारों का वर्णन किया कि ऐसे ऐसे सुंदर साथ ने सेवा की। आज हम भी चाहें तो मैं इसी चर्चा के माध्यम से सब सुंदर साथ से आह्वान करना चाहता हूं कि ब्रह्मवाणी से बड़ा कोई उपदेश तो हो नहीं सकता कि ये तो केवल उपदेश नहीं है, ये तो राज्य की वाणी है। हम आत्माओं के लिए राज्य के द्वारा कहे गए शब्द हैं, वे बातें हैं, वे प्रेममयी बातें हैं, संवाद है। यदि किसी ब्रह्म सृष्टि तक पहुंचाना है तो इसके लिए सब तक पहुंचाना होगा, क्योंकि ना जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए। प्रारंभ में एक व्यक्ति तक यदि हम YouTube के माध्यम से एक व्यक्ति तक चर्चा पहुंचाना चाहें तो 25 रुपए का खर्च होता है। आप लोगों को लगता होगा कि YouTube ऐसे ही हो जाता है, ये तो फ्री में तो ऐसे हो रहा है कि जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है वही लोग देख पा रहे हैं, पर जो नॉन सब्सक्राइबर्स हैं उन तक चर्चा पहुंचाने के लिए एक व्यक्ति के लिए 25 रुपए का खर्च होता है, यदि हम प्रमोशन कर रहे हैं तो, यदि हम चर्चा को बूस्ट कर रहे हैं तो। यदि कोई व्यक्ति 25 रुपए की सेवा देता है तो इसका मतलब सिस्टमेटिक ढंग से काम किया जाए तो एक व्यक्ति तक चर्चा पहुंचाई जा सकती है। और ऐसा नहीं है कि दिन में लाख लोगों तक आपकी चर्चा पहुंच गई तो लाखों लोग आपसे जुड़ जाएंगे, ऐसा नहीं है। मैंने अभी उनके वेबसाइट में पढ़ा 2 दिन पहले ही कि 1 करोड़ के आसपास सब्सक्राइबर होने के बावजूद भी उनकी संस्था में दिन के 2000 लोग जुड़ते हैं। वैसे तो प्रतिदिन 2000 लोग जुड़ रहे हैं तो बड़ी संख्या है, पर 1 करोड़ में से 2000 जुड़ रहे हैं तो इतना बड़ा भी नहीं है, ठीक है। तो ये मैं दोनों पक्ष बता रहा हूं, एक सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष, कि भले ही कम लोग जुड़े पर धीरे धीरे करके, जैसे मैंने पहले शुरुआत में ही कहा कि बूंद बूंद मिलके घड़ा भरता है, लोग जैसे जैसे जुड़ते जाएंगे तो फिर उनसे आगे जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट होता है ना, 1 से 2 में पहुंचा, 2 से 4 में पहुंचा, 4 से 8 में पहुंचा, तो ये कार्य प्रतिदिन यदि होता रहा, सांगठनिक रूप से होता रहा, तो आर्थिक सेवा भी होती रहेगी, उस आर्थिक सेवा का वाणी के प्रचार में प्रयोग भी होता रहेगा और वापस ये सर्कल चलता ही रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ब्रह्मवाणी पहुंचेगी। इसके लिए आर्थिक सेवा की तो आवश्यकता है ही, लेकिन साथ में कुछ ऐसे भी सुंदर साथ की आवश्यकता है जो शारीरिक रूप से भी सेवा कर सकते हैं, जो मीडिया में अपना योगदान दे सकते हैं। यदि कोई सुंदर साथ वीडियो एडिटिंग की सेवा कर सकते हैं तो ऐसे सुंदर साथ की भी आवश्यकता है। यदि कोई सुंदर साथ मीडिया मैनेजमेंट को जानता है तो ऐसे सुंदर साथ की आवश्यकता है। यदि कोई आईटी सेक्टर के विषय में जानता है तो ऐसे सुंदर साथ की भी आवश्यकता है। ऐसे कम से कम 20-25 सुंदर साथ जब मिलेंगे ना, तब जाकर के हम थोड़ी तेजी से ये कार्य कर पाएंगे।
इसीलिए मैं सभी सुंदर साथ से फिर से आग्रह कर रहा हूँ कि अपने तरफ से केवल पैसा दे देना पर्याप्त नहीं होता है, हम अधिक से अधिक इस जागनी सेवा के लिए समय भी दें और बौद्धिक योगदान भी दें, योजनाबद्ध रूप से कार्य करें। अब इसके अलावा भी बहुत सारे सुंदर साथ हैं जिन्होंने अलग-अलग दिनों में श्री जी को अपने घर में पधरा करके सेवा की है। रामजनी और भगवती माता जी ने भी श्री जी को परम धाम का धाम धनी मानकर अपने घर में प्रीति भोज का आनंद लिया। मकरंद जी ने भी अपने घर में श्री जी को बुला करके उत्सव किया। इसी तरह से अमरा, दत्ता, दगड़ा, ये जो बराड़ के रहने वाले थे, जिनका नाम पहले भी आ चुका है दत्ता और दगड़ा का, इन्होंने भी सुंदर साथ को श्री जी को अपने घर में बुला करके प्रीति भोज किया, उत्सव रसोई की। तो ऐसे बहुत सारे सुंदर साथ थे जिन्होंने श्री जी को बुला करके अपने अपने घर में किसी ने ग्यारह दिन, किसी ने दो दिन, किसी किसी ने एक एक दिन की सुंदर साथ की सेवा की। यहाँ हम केवल दिन को न देखें, क्योंकि लगभग पाँच हजार की संख्या है। यदि एक दिन के लिए भी पाँच हजार सुंदर साथ की सेवा करनी है तो आर्थिक खर्चा तो होता ही है। आज के हिसाब से यदि किया जाए, यहाँ ज्ञानपीठ में यदि दो हजार सुंदर साथ वार्षिक उत्सव में आते हैं, तब भी एक समय में लगभग पचास हजार तो कम से कम खर्चा होता ही होगा एक समय में। तो पाँच हजार का तो इससे कम से कम भी दुगना भी लगा लेते हैं, तब भी एक लाख की सेवा। तो उस समय राशि कम होगी तो पर वैल्यू तो वही होगी। तो ये सेवा भी बहुत बड़ी सेवा है। श्री जी ने श्री लालदास जी के माध्यम से उन सब सुंदर साथ को यहाँ पर एक महत्व प्रदान किया, ताकि आने वाले सुंदर साथ शिक्षा ले सकें कि हम अपने अपने क्षेत्र में हर प्रकार की सेवा कर सकते हैं। कोई बहुत बड़ा नाम लिखा देना, कोई ग्यारह ग्यारह लाख, इक्कीस इक्कीस लाख में नाम लिखा देना, यही सेवा नहीं होती है। अब रामनगर से श्री जी चले और सात पड़ाव पार करके, सात पड़ाव का मतलब जैसे आज दिन भर की यात्रा हुई, किसी स्थान पर जाकर ठहरे तो वह एक पड़ाव हुआ, ऐसे ही जहां जहां पर ठहरते गए सात जगहों का पड़ाव पार करने के बाद श्री जी पहुंचे गढ़ा। ये नहीं हो ये ऐसा भी हो सकता है कि लगातार सीधे एक सीध में ना चले हो, थोड़ी दूरी पर गए, कहीं पर चर्चा वगैरह हुई, जागनी हुई, सुंदर साथ की उत्सव रस हुई और सात दिनों में जाकर के गढ़ा पहुंचे हों, क्योंकि रामनगर राज्य के अंतर्गत ही गढ़ा भी पड़ता था। तो ये भी नहीं होगा कि सीधे यदि सात दिन चलते रहेंगे फिर तो कई सौ किलोमीटर हो जाएंगे। अब गढ़ा पहुंचे और वहां पर उन्होंने श्री जी ने सुंदर साथ को आदेश दिया कि औरंगजेब के पास जाकर के इमाम मेहदी के आगमन के विषय में संदेश दे दीजिए। कितनी ही बार प्रयास कर चुके हैं। अब गढ़े में बहुत सारे सुंदर साथ हैं जिन्होंने आकर के श्री जी के सानिध्य में तारतम्य ज्ञान सुना। धर्माबाई नामक एक बूढ़ी माता जी हैं जो श्री जी के चरणों में ईमान लेकर के आते हैं। फिर अनंत राम है, घनश्याम है, हरबाई हैं, सदानंद जी हैं, उज्जैन से गंगाराम जी आते हैं, फकीरा जी, बेनी जी, ऐसे बहुत सारे सुंदर साथ हैं जो आकर के श्री जी के चरणों में पहुंचे हैं। कई तो गढ़े के स्थानीय हैं और कई ऐसे हैं जो जिनकी जागनी पहले श्री जी कर चुके हैं। माया में कुछ दिन गए लेकिन मन नहीं लगा, अंदर ही अंदर तड़प है। तो ऐसे सुंदर साथ पहुंचे हैं। अब वहां से श्री जी ने लालदास जी को हुक्म किया। ये वही प्रसंग है कि खुलदाबाद गए थे, क्योंकि पीछे के प्रसंग में जाकर के वर्णन कर रहे हैं ना। तो उन्होंने सुल्तान औरंगजेब को संदेश देने का आदेश दिया है। कहते हैं, जाए कहो सुल्तान को, ल्याए फेर पैगाम ऊपर तुम, कि हम फिर से, इससे पहले कई बार प्रयास हो चुके हैं। श्री जी कह रहे हैं कि उनको जाकर के संदेश दीजिए कि हम फिर से इमाम मेहदी और कयामत के जाहिर होने का संदेश लेकर के आए हैं। और यही वो समय था, पौष का महीना चल रहा था और बिरजू नाम के एक सुंदर साथ ने श्री जी को यह सूचना दी कि जिस रामनगर में सुंदर साथ ने एक हवेली का निर्माण किया था अपने हाथों से, तो रामनगर के राजा ने हमारे द्वारा, सुंदर साथ के द्वारा बनाई गई हवेली को खोद करके नष्ट कर दिया। अब जैसे ही श्री जी ने ये बात सुनी, उन्हें अत्यंत दुख हुआ, क्योंकि इसका कोई कारण नहीं था, उस हवेली को तोड़ने का कोई कारण नहीं था, केवल सुंदर साथ से द्वेष भावना के कारण। क्योंकि रामनगर में एक तो शेख खिदर ने भी सुनाया था, उसके बाद में फिर से पुरदल खान का जो रिश्तेदार था वो भी आया था। तो केवल खुन्नस खा करके, जैसे कहते हैं ना खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे, तो केवल खुन्नस के कारण उसने उस स्थान को तोड़वा दिया था। तो श्री जी को दुख हुआ इस बात का, और उसी समय इसका परिणाम ये हुआ कि जिस तरह से राजा ने खोद खोद करके वहाँ की हवेली को नष्ट किया था। वहाँ जो गढ़ा नामक स्थान था वहाँ पर श्री जी ने ये बात सुनते ही उस स्थान पर भूकंप आया और भूकंप आकर के पूरा जो गढ़ा था वो तहस नहस हो गया। हाँ, किसी के मन में ये सवाल हो सकता है कि ये तो रामनगर के राजा ने किया था, पर गढ़े में भूकंप क्यों आया? इसका कारण ये है, एक तो गढ़ा जो है वो स्वयं भी रामनगर राज्य के अंतर्गत ही आता है, और दूसरा गढ़ा पहले से ही जबराइल की दृष्टि में था, राज्य के जोश की दृष्टि में। क्यों? क्योंकि गढ़ा में हाकिम राय ने श्रीजी सहित सुंदर साथ को, उसने तो ये सोचा था कि इन वैरागियों को मैं लूट लूंगा, तो इसीलिए गढ़े नामक स्थान को लानत लगी। उसी समय भूकंप आया, वो बर्बाद हुआ और आज तक भी कयामत तक उस स्थान को लानत लगी है। अभी भी वह स्थान बंजर ही है। अब इस प्रसंग के बाद देवकर्ण जी श्री जी से विदा लेकर के जाने लगे। तो श्री जी ने पूछा कि देवकर्ण जी आप ये बताइए, क्योंकि आप तो बुंदेलखंड के रहने वाले हैं, आप बताइए कि बुंदेलखंड को छोड़ करके, अपने राज्य को छोड़ करके आप ये दूसरे राज्य में क्यों आए थे, किस लिए आए थे? तो देवकर्ण जी कहते हैं कि श्री जी साहब, किसी बात पर मैं वहाँ क्रोधित हो गया था छत्रसाल जी से और नाराज होकर के वहाँ से आ गया था और यहीं पर रहने लगा था। श्री जी कहते हैं कि नहीं, ये तो एक बहाना था, आपके माध्यम से छत्रसाल जी तक मेरा संदेश पहुंचाना था, इसीलिए ये बहाना बनाया गया और आपको यहाँ बुलाया गया। अब ये संदेश आपको ही लेकर के जाना है छत्रसाल जी तक। कहते हैं कि हम सब राजा देखे पे काहू न देखा अंकुर। हमने बहुत सारे राजा देखे, चाहे खड़कारी राजा हो, चाहे जसवंत सिंह हो, भाव सिंह को भी देखा, उनमें भावना तो थी पर परमधाम का अंकुर नहीं था। तो कहते हैं कि हमने बहुत सारे राजाओं को देखा, राणाओं को देखा, उदयपुर के राजा को भी देखा, रामनगर का भी देखा, पर कहते हैं कि किसी में भी परमधाम का अंकुर नहीं था। सकुंडल इन्हें परखी तो इनसो होसी मजकूर। इनके अंदर परमधाम की सकुंडल सखी की आत्मा है। अब इनसे निश्चित रूप से बातचीत होगी, निश्चित रूप से इनसे मिलना होगा। और लालदास जी से उन्होंने, श्री जी ने कहा कि आप कुरान देखिए कि इस प्रसंग के ऊपर क्या बात लिखी है, क्या संदेश लिखा है। उन्होंने सोलहवां सिपारा पढ़ा जिसमें मूसा, हारून और फिरौन का वर्णन है, जिसको हम पहले भी सुन चुके हैं, शायद दो तीन दिन पहले की घटना में, कि उसमें लिखा है कि मूसा पैगंबर ने खुदा से अर्जी करी कि फिरौन इतना शक्तिशाली है, तो मैं अकेले उससे कैसे युद्ध करूंगा, मैं अकेले उससे कैसे जीतूंगा, कोई तो मेरी सहायता के लिए दियो दो। मैं फ़कीर हूँ, वो बादशाह है, इसलिए मैं उससे युद्ध नहीं कर सकता हूँ। तो खुदा ने कहा कि मैं तुम्हारे भाई के रूप में हारून को भेज रहा हूँ। यहाँ भाई का मतलब कोई लौकिक संबंध से नहीं, एक आत्मिक रिश्ते से। तो मैं तो तुम्हें भाई के रूप में हारून भेज रहा हूँ जिनके सहायता से आप फिरौन को जीत सकते हो। तो मूसा ने हारून की सहायता करी, हारून ने मूसा की सहायता करी और दोनों एक दूसरे की सहायता से फिरौन पर विजय प्राप्त करते हैं। अब इसी प्रसंग में इसका बातिनी मायना वर्तमान समय में प्रसंग ये था पांचवें दिन की लीला में कि इसमें सांकेतिक रूप में श्रीजी साहेब को मूसा पैगंबर के रूप में, औरंगजेब को फिरौन के रूप में और छत्रसाल जी को हारून के रूप में दर्शाया गया है। अब वो आकर के लालदास जी ने उस आयत को दिखाया और कहते हैं कि हमें एक राजा तो ऐसा मिलना चाहिए जिसमें परमधाम का अंकुर हो और वह औरंगजेब से टक्कर ले सके। इस तरह से विचार करते करते अब श्री जी ने आदेश तो दिया था लालदास जी को जाने का। अब क्योंकि ये घटना खुलदाबाद से जाकर के आने के बाद की है, तो जब श्री जी ने मन में विचार लिया कि अब तो छत्रसाल जी की जागनी होनी है, इसलिए लालदास जी को उन्होंने मना कर दिया कि अभी औरंगजेब के पास जाने की आवश्यकता नहीं है। तो उनके जगह पर उन्होंने, क्योंकि लालदास जी को भेजना है छत्रसाल जी को प्रबोधित करने के लिए, तो चरणदास जी और गरीबदास जी को श्री जी ने कहा कि अब आप लोग जाइए और जाकर के औरंगजेब के वहाँ संदेश दिया जाए। और लालदास जी को कहा कि आप जाइए और जाकर के छत्रसाल जी को प्रबोध दीजिए। अब वहाँ धर्माबाई मिली लालदास जी से और उन्होंने लालदास जी से कहा कि देवकरण जी ने, जिनको श्री जी ने पहले ही कहा था, तो देवकरण जी ने जाकर के छत्रसाल जी से श्री जी की बात की है। छत्रसाल जी के दरबार में अब हमारी, हम सुंदर साथ की बात होने लगी है, ऐसी सूचना दी। अब यही बात आकर के लालदास जी ने श्री जी के आगे की, तो श्री जी ने अब क्या किया कि देवकरण जी का सहयोग करने के लिए, क्योंकि देवकरण जी ने चर्चा तो सुनी है, ईमान भी है, पर समझाना जानते हैं कि नहीं जानते, ये भी तो अलग बात है। हम सुंदर साथ में भी कई बार क्या होता है कि हमें तो पता है, वाणी की हम चर्चा सुनते हैं, बीतक की सुनते हैं, हमें अपना सिद्धांत पता है, पर किसी दूसरे को समझाना हो तो कैसे समझाया जाए, हर कोई ये नहीं कर सकता। तो श्री जी ने संत दास जी और धर्मदास जी को देवकरण जी के पास भेजा और एक पत्र भी लिख करके दिया। फिर वहां से अगरिया नामक स्थान में पहुंचे और अगरिया पहुंच करके फिर श्री जी ने कहा कि लालदास जी, उत्तम दास जी, जीवन दास जी और गोविंद दास जी, ये चार सुंदर साथी, उनको भी कह दिया कि अब आप भी जाइए, क्या पता वहां आपकी आवश्यकता हो। तो इसीलिए अब ये चारों सुंदर साथ छत्रसाल जी से मिलने के लिए प्रस्थान करते हैं। अब यहाँ ये जो प्रकरण है उसका शीर्षक है श्री जी व महाराजा जी की भेंट, कि कैसे श्री जी और महाराजा छत्रसाल जी की भेंट होती है। पर पहले भूमिका बता रहे हैं संक्षेप में। सबसे पहले सूरत सिंह का नाम आया था। कहते हैं पहले सूरत सिंह सुनी बीच रामनगर, देव जी को दिखाइया तो कहा पैगंबर। सबसे पहले सूरत सिंह जी ने सुनी, उन, उन्होंने देवकरण जी को सुनाई और देवकरण जी के माध्यम से छत्रसाल जी तक बात पहुंचनी है, इसीलिए सूरत सिंह जी को पैगंबर कहा गया। और पैगंबर कोई छोटा शब्द नहीं है, शब्द भले यहाँ साढ़े चार अक्षर का है पर इसकी शोभा बहुत बड़ी है। पैगंबर मतलब संदेशवाहक होता है। मोहम्मद साहब को भी पैगंबर कहा है, मूसा भी पैगंबर हुए। वैसे नूरनामा नामक ग्रंथ में एक लाख बीस हजार पैगंबरों की बात की, बहुत बड़ी शोभा है कि राज्य का ज्ञान किसी ब्रह्मात्मा तक पहुंचाने की शोभा दी जा रही है, तो उनको यहाँ पैगंबर कहा गया। अब श्री जी रामनगर में जब पहुंचे थे, रामनगर में दो वर्ष तक विराजमान हुए। वहीं देवकरण जी से भी मुलाकात हुई थी उन्हीं दो वर्ष के बीच में, क्योंकि भूमिका यहाँ संक्षेप में बता रहे हैं। अब हृदय में उमंग लेकर के छत्रसाल जी से कहने के लिए वो पहुंचे हैं। उन्होंने जाकर के महाराजा छत्रसाल जी से पूरी बात, जितनी वो बता सकते थे पूरी बात बताई, और साथ में ये भी बताया कि जो औरंगजेब है वह श्री जी से वैर भाव रखता है, दुश्मनी रखता है। श्री जी ने कई राजाओं को निमंत्रण भी दिया औरंगजेब के विरुद्ध हो, खड़ा होने का, पर कोई भी ईमान लेकर के नहीं आया। अब जैसे ही छत्रसाल जी ने ये बात सुनी, क्योंकि परमधाम का अंकुर है, तो सुनते ही उनके अंदर चेतनता आने लगे। यहाँ चेतनता आने का मतलब ये नहीं कि पूर्ण जागृति हो गई, पर सजग हो गए, ध्यान देने लगे कि कहीं नहीं कुछ ना कुछ तो बात इसमें है ही। देखिए, एक होता है चेतन, जब तक हम जीवित हैं तब तक हम चेतन हैं, लेकिन केवल शारीरिक चेतना पर्याप्त नहीं है। अभी हम शारीरिक रूप से चेतन हैं, पर बौद्धिक रूप से यह भी हो सकता है कि हम चेतन ना हो। हो सकता है, मैं नहीं कह रहा कि सभी लोग जड़ बुद्धि हैं।
बौद्धिक रूप से चेतना का मतलब यह है कि सामाजिक परिस्थितियों को हम किस तरह से देखते हैं, क्या केवल हम अपने ही बारे में सोचते हैं या दूसरे के बारे में भी सोचते हैं। यदि हम दूसरे के बारे में सोचते हैं तो हम बौद्धिक रूप से जागृत हैं। यदि हम समाज के बारे में भी सोचते हैं, या समाज के बारे में सोचने का मतलब समाज के कल्याण के बारे में सोचना, समाज के बारे में सोचने का ऐसा मतलब नहीं है कि कई बार हम कुछ अच्छा काम करने भी वाले होते हैं जो समाज को पसंद नहीं आती है, क्योंकि समाज पहले से किसी एक चीज़ को पकड़ के बैठा है, तो हम सोचते हैं कि समाज के लोग क्या कहेंगे और ये सोच करके चुप हो जाते हैं। उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, समाज के वास्तविक भले की बात कर रहा हूँ, भले ही शुरुआत में उसको वो कड़वी लगे। जैसे जातिवाद है, यदि अभी हम समाज के बीच में खुल करके ऐसी बात करते हैं तो हो सकता है कि समाज को ये बात कड़वी लगे, क्योंकि जातिवाद का बोलबाला तो है ही, पर समाज के भले के लिए हमें ये कड़वा सच बोलना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ चेतना का मतलब भी कुछ ऐसा है कि केवल अपने बारे में न सोचे, अपनी आत्मा के बारे में भी सोचे, समाज के बारे में भी सोचे। ऐसा व्यक्ति बौद्धिक रूप से जागृत होता है, ऐसा व्यक्ति चेतन होता है। ठीक, तो अब छत्रसाल जी के अंदर वो चेतना है, अपनी आत्मा के बारे में सोचने लगते हैं और जागनी के विषय में, श्री जी के विषय में विचार करते करते लालदास जी वहाँ पहुँचते हैं, जिनके साथ में उत्तम दास जी और जीवन दास जी ये भी साथ में होते हैं, गोविंद दास जी भी होते हैं। तो छत्रसाल जी से ये सुंदर साथ भागवत के आधार पर चर्चा करते हैं। भागवत में विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के आगमन के संदर्भ में कुछ भविष्यवाणी है, जैसे अभाविनो भविष्यन्ति मुनयो ब्रह्मरूपिण उत्पन्नाये कलौ युगे प्रधान पुरुषाश्रया कथा योगेन तान सर्वान पूजयिष्यन्ति मानवा यस्य पूजा प्रभावेन जीव सृष्टि समुद्धर। तो ऐसे प्रमाण से उन्होंने समझाया, तो छत्रसाल जी के मन में अब थोड़ा और विश्वास आया। तो छत्रसाल जी ने देवकरण जी को निर्देश दिया कि देवकरण जी आप जाइए और श्री प्राणनाथ जी को यहाँ आने का आमंत्रण दीजिए और आप उन्हें लेकर के आइए। और उनकी अगवानी करने के लिए, अगवानी मतलब कोई महापुरुष आ रहे होते हैं, सम्माननीय आ रहे होते हैं, तो हमें अपने जगह पर खड़े रह करके तमाशा नहीं देखना चाहिए, हमें आगे बढ़ करके उनका स्वागत करना चाहिए। तो श्री जी की अगवानी के लिए, स्वागत के लिए उन्होंने श्री लालदास जी से निवेदन किया। उत्तम दास जी को भी कहा कि आप लोग भी जाइए और जाकर के श्री जी को लेकर के आइए और स्वागत करने के लिए मैं भी सामने से आऊँगा। अब वहाँ से विदा लेकर के देवकरण जी, लालदास जी आदि सुंदर साथ पहुंचते हैं अगरिया नामक स्थान में। अगरिया पहुंच करके उन्होंने श्री जी को वो सारी बात सुनाई कि किस तरह से छत्रसाल जी आपसे मिलने के लिए तैयार हैं, किस तरह से वे निजानंद में रुचि दिखा रहे हैं। तो अब देवकरण जी ने अपने पूरे परिवार को श्री जी के चरणों में समर्पित किया है और सुंदर साथ के वहां से वो सेवा करने लगते हैं। श्री जी ने विचार किया कि अब जाना है छत्रसाल जी से मिलने के लिए, तो अगरिया नामक स्थान से चल करके पहुंचते हैं पन्ना जी में। कहते हैं चले अगरिये से परने पहुंचे आए, डेरा किया अमराई में, ठौर झंडे के चितलाए। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे। अगरिया से चल करके पहुंचे हैं पन्ना जी, जिसे हम जागनी ब्रह्मांड का मूल मिलावा भी कहते हैं। और ये ऐसे ही जागनी ब्रह्मांड का मूल मिलावा नहीं है, केवल मुख से कहने से नहीं होता। मूल मिलावा किसे कहते हैं? जैसे हमने कहा अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, जहां राज्य है वो हमारा धाम है। वर्तमान में वैसे तो प्रत्येक ब्रह्मात्मा का हृदय अर्श है, परम धाम है, पर यहाँ प्रत्यक्ष रूप से पन्ना जी में श्री महामती जी के हृदय धाम में पांचों शक्ति विराजमान है। राज्य वहां युगल स्वरूप विराजमान है। और जितने भी ब्रह्मात्माएं जागृत होंगी छठे दिन की लीला में, उन्हें भी श्री जी के चरणों में ही पन्ना जी ही पहुंचना है। इसलिए उसे जागनी ब्रह्मांड का मूल मिलावा कहा जाता है। और उस भूमि की महिमा तो आज से नहीं है। कई कथाओं में हम सुनते हैं कि एक बार प्रसंग आता है कि शिवजी उमा को लेकर के गुजर रहे थे, तो उस स्थान में विंध्याचल जो पर्वत है उस स्थान को उन्होंने परिक्रमा की और प्रणाम किया। तो उनसे पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने क्या कहा कि यहाँ पर 28वें कलयुग में परब्रह्म आने वाले हैं, ब्रह्मात्माएं आने वाली है और यहाँ पर ऐसी लीला होने वाली है। क्या कहा? पद्मावती केन शरदे विंध्य पृष्ठे विराजिता, इंद्रावती नाम सादेवी भविष्यति कलौ युगे। पद्मावती और केन ये दो नदी है। पद्मावती नदी किसको कहते हैं? जिसको हम किलकिला नदी कहते हैं ना, पद्मावती उसी नदी का नाम है। पद्मा कहते हैं लक्ष्मी को, तो वो नदी लक्ष्मी जी के नाम से है। ऐसा क्यों है ये आगे के प्रसंग में आएगा। तो पद्मावती और केन नदी के किनारे पर जो स्थान है, जो कि विंध्याचल पर्वत की पृष्ठभूमि में है, वहां पर इंद्रावती नाम की देवी होगी।
ऐसा वर्णन किया है। हम सुंदर साथ भी भजन गाते हैं कि शिव शंकर कह गए उमा से, ऐसा कलयुग आएगा, विंध्याचल पर्वत के ऊपर सुंदर धाम सुहाएगा। तो ये वास्तव में शिव जी ने उमा जी से कहा था। तो अब उस स्थान पर पहुंचे हैं जिसके लिए पहले से ही श्री जी ने दिल में ले रखा है कि अब हमारे झंडे की जो जगह होगी, झंडा गाड़ने का मतलब क्या है कि ये हमारा स्थान है, ये निश्चित कर देना। तो वहां कहते हैं डेरा किया अमराई में ठौर झंडे की चितलाए। अमराई किसे कहते हैं? आम जो शब्द है ना, आमों का घाट होने की वजह से उस स्थान को अमराई घाट कहा जाता है। आप जब जाएंगे तो पन्ना जी में जो बाईजीराज जी मंदिर है, बाईजीराज जी मंदिर के पीछे से जब हम अपना gyan kendra आने की जगह पर उस पुल पर जाते हैं, वहाँ दाईं तरफ आप देखेंगे तो आम के बहुत सारे पुराने पुराने बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं। ये बहुत पुराने पेड़ हैं, इससे पता चलता है कि यही वो स्थान है, क्योंकि किलकिला नदी के किनारे पर भी है और आमों का घाट भी है। तो उस अमराई घाट पर श्री जी सहित सुंदर साथ ठहरे हैं और अब उस स्थान को श्री जी ने अपने चित्त में ले लिया कि यहीं पर अपना झंडा गाड़ना है, अर्थात अब यहीं पर विराजमान होना है, क्योंकि अब तक तो बहुत सारी जगहों पर जाते गए हैं जागने के लिए, पर अब इस स्थान को अपना बना लेना है, यहीं पर सुंदर साथ का मूल मिलावा बनाना है। इस तरह से उन्होंने चित्त में लिया। अब कल के प्रसंग में हम सुनेंगे कि किस तरह से जिस नदी के किनारे पर ठहरे हैं उसका नाम किलकिला है, वह जहरीली नदी है। उसके जहरीले होने का कारण क्या है, उस विषमयी नदी को कैसे श्री जी ने विषमुक्त किया और सुंदर साथ की रक्षा की, किस तरह से महाराजा छत्रसाल जी और श्री जी साहब के मिलन का ऐतिहासिक मिलन की ऐतिहासिक घटना घटित हुई, ये सारी बीतक सुनेंगे हम कल। और आगे किस तरह से महाराजा छत्रसाल जी की जागनी हुई, कैसे उन्होंने सेवा की, कैसे उनको अमीरुल मोमिन कहा गया और क्यों कहा गया, ये सारी घटनाएं भी हम कल और आने वाले दिनों की चर्चा में सुनेंगे। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। चले अगरिए से परने पहुंचे आए, डेरा किया अमराई में, ठौर झंडे की चित ल्याए, ठौर झंडे की चित ल्याए। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। Pranam Ji.